हेलो गाइस आपका स्वागत है आपके अपने चैनल टॉप सेयर टूडे में आज हम डिसकस करने वाले डेल्टा कॉप लिम्टेडी से स्टॉप में दीखें तो आज के दिन तीन रुपे 10 पैसे की देजी दीखने को मिली है और ये स्टॉप डेड़ पर्सेंट से भी उपर की तेजी दिखाता हुआ नजर आ रहा है हम इस वीडियो में ये डिसकस करेंगे कि इस स्टॉप में फ्यूचर में क्या टार्गिट बंत हुए नजर आ रहे है और हमें स्टॉप लोज कहां पी ट्रेड करके चलना चाहिए सब तो एक महीने में इस स्टॉप में आदे परसेंट के करेब की गिरावट देखने को मिल रही है तीन महीने में इस स्टॉप में छे परसेंट से भी उपर की गिरावट देखने को मिल रही है तो छे महीने में इस स्टॉप में पंदरा परसेंट के करेब की गिरावट देखने को मिल रही है लॉंग टम का चार्ट पैटन देखें तो इस स्टॉक में लगातारी सेलिंग प्रेशर देखने को मिलाएगा जहां पर काफी निवेश्पों को एक बड़ा नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है जैसा कि अगर आप इस स्टॉक का चार्ट पैटन देखें तो कु यृँपर का इक फिरिस ब्रेक आउट को बात करें तो इरौंड दोसो तीन रुपे इस स्टॉक में आप उपर का एक फिरिश सपोर्ट लेवल हैगा ये स्टॉक जैसे ही 203 रुपे का एक ब्रेक आउट देता है इस स्टॉक में बड़ी रहली देखने को मिलेगी और जैसे देखे तो नीचे की स्टॉक में 175 रुपे का एक स्टॉंग सपूर्ट लेवल बनता हुए नजार रहा है ज अगर आप इस स्टॉक में लोंग टम के लिए पोजीशन बनाना चाहते है तो रहांड 175 रुपे के बड़े स्टॉक लोज के साथ उपर के लोंग टम टार्गेट 250 रुपे तक के लिए आप इस स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं अगर आप इस स्टॉक में स्टॉक के लिए पोजीशन बनाना चाहते हैं तो रहांड 190 रुपे के एक छोटे स्टॉक लोज के साथ उपर के स्टॉक टार्गेट 220 रुपे तक के लिए आप इस स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं यह वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद